adipurush अपने रिलीज़ होने के पहले दिन से ही बवाल के घेरे में चल रही है। बात यह है कि इसमें कुछ अभद्र भाषाओं का प्रयोग किया गया है। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि गली मोहल्ले में रहने वाले कुछ छपरी टाइप के लोग होते हैं, ये उनकी भाषा है। जैसे कि कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग तेरे बाप की तो जलेगी भी तेरे बाप की। मेरे एक सपोले ने तुम्हारे शेषनाग को लंबा कर दिया, अभी तो पूरा पिटारा भरा पड़ा है और जो हमारी बहनों को हाथ लगाएँगे उनकी लंका लगा देंगे। कुछ इस तरह के डायलॉग्स इस फिल्म में इस्तेमाल किए गए हैं। दूसरी बड़ी बात यह है कि इस फिल्म के विजुअल इफ़ेक्ट्स भी अच्छे नहीं हैं। इस फिल्म में कहीं भी सोने की लंका नहीं दिखाई जाती, बल्कि ज़्यादातर फिल्म में अंधेरा टाइप का ही दिखाया गया है। और इस फिल्म के अगर विजुअल इफ़ेक्ट्स को नकार भी दें तो इसमें जो कैरेक्टर्स हैं उनके पहनावे भी आज के ज़माने के मॉडर्न टाइप के लगते हैं। इस फिल्म पर कई लोगों ने कड़ा विरोध जताया है। नेपाल में तो इसे देखते हुए हिंदी फिल्मों को बैन कर दिया गया है। इस फिल्म का बजट तो 500 करोड़ बताया गया है, लेकिन ये फिल्म किसी एनिमेटेड फिल्म के सामने भी फीकी लगती है। बताया जा रहा है ये फिल्म अपने बजट को तो कवर कर लेगी, लेकिन ये पूरी तरह से फ्लॉप है। adipurush पर आपका क्या विचार है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।